अचानक से पूरे देश में टमाटर के दामों में बेतहाशा बढ़ोतरी से किचन का बजट बिगड़ने लगा है। लगातार बढ़ते टमाटर के दामों ने टमाटर खरीदने वालों की टेंशन बढ़ा दी है। 20 से 30 रुपए किलो बिकने वाला टमाटर 100 के पार पहुंच चुका है। वैसे तो हर साल बारिश के दिनों में टमाटर के दाम बढ़ते ही हैं, लेकिन इस बार कुछ ज्यादा ही दाम बढ़ गए हैं। बीते कुछ दिनों में कई जगहों पर हुई भारी बारिश के कारण टमाटर की फसल को भारी नुकसान हुआ है। मंडियों तक उतना टमाटर नहीं पहुंच पा रहा जितने की जरूरत है और इसी वजह से टमाटर के दामों में बेतहाशा बढ़ोतरी दर्ज की गई है। कुछ जगहों पर तो टमाटर 120 रुपए किलो तक बिक रहा है।
महंगाई इतनी बढ़ती जा रही है, किसी तरीके से आदमी गुजारा कर रहा है, कैसे चल, चला रहा है वही जान सकता है, व्यापारी जान सकता है। वो तीस में लाए, किस रेट में बेचे, किस रेट में ना बेचे, वो उसको खुद नहीं मेरा कस्टमर कहीं जाए ना।
बाकी जो क्या है यहाँ की सब्ज़ी है नहीं है, सब बाहर की है आई हुई और बहुत आसमान छूने वाली सब्जियाँ हैं सारी।
सौ रुपया किलो बिक रहा है टमाटर, कहाँ से आदमी खाएगा। ये मंडी में आ नहीं रहा तो महंगा तो होगा ही ना।
टमाटर के साथ साथ दूसरी सब्जियों के दामों में भी तेजी से इजाफा देखने को मिला है। बारिश ने टमाटर के साथ साथ दूसरी सब्जियों को भी प्रभावित किया है। अदरक 150 रुपए किलो, टमाटर 120 रुपए किलो, लहसुन 140 रुपए किलो, धनिया 80 रुपए किलो, हरी मिर्च 50 रुपए किलो, आलू 20 रुपए किलो। बारिश और जल भराव के कारण टमाटर की फसलों को बहुत बड़े स्तर पर नुकसान हुआ है। सब्जी मंडियों में व्यापारी भी बताते हैं कि कुछ ही दिनों में ऐसा लगता है कि टमाटर मंडी से गायब हो रहा है। अगर मंडियों में इसी तरह से टमाटर की कमी बरकरार रही तो आने वाले दिनों में टमाटर के दाम और भी बढ़ सकते हैं। हालांकि अभी बारिश और रफ्तार पकड़ेगी, इसलिए टमाटर के दामों में बढ़ोतरी के आसार हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत समाचार।